हाय, आजकल Data recovery को लेके आप लोगों का बहुत स्नेह और प्रेम हमको मिल रहा है, ख़ासतौर से हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। उसमें बहुत सारे आप लोग जो मेरे प्रियजन हैं वो मेरे से सवाल करते हैं कि मेरी डाटा हार्ड डिस्क रिकवर होगी क्या? तो मेरा आप लोगों से कहना ये है उसके बारे में कि सीधा इस बात का जवाब तब तक नहीं दिया जा, जा सकता जब तक हमें ये ना पता हो हार्ड डिस्क कौन सी है। सो, उसके बारे में मुझे कुछ डिटेल में आपको आज इस वीडियो के माध्यम से बताना है। क्या वो Data recovery संभव है या नहीं है, उसको समझने के लिए हमें कम से कम किन चीज़ों की आवश्यकता है। मैं हूं Arun Sharma, data recovery specialist, और आज मैं आपको ये एक्सप्लेन या विस्तार से बताने की कोशिश करूंगा कि Data recovery का आप क्वेश्चन डालते समय हमें क्या सवाल करें और क्या इन्फॉर्मेशन हमको दें। तो उसमें होता है कि आपकी हार्ड डिस्क आपके हाथ में, हमें नहीं मालूम है वो हार्ड डिस्क कौन सी है। तो वहाँ हम सब लोगों से निवेदन करते हैं कि यदि आप हार्ड डिस्क का दोनों तरफ से फ़ोटो डाल के हमसे सवाल करेंगे तो हम ज़्यादा अच्छे से आपको जवाब दे पाएंगे और ये भी समझ पाएंगे कि वो हार्ड डिस्क कौन सी है। तो उसके लिए तीन चार तीन बिंदु हैं जिनमें जो विचार करने योग्य हैं। जैसे हम पूछते हैं काइंड ऑफ मीडिया एक, दूसरा टेक्नोलॉजिकल टाइप क्या है, तीसरा उसमें डैमेज क्या हुआ है। तो टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल टाइप जो है वो हम हार्ड डिस्क का फ़ोटो देख के समझ पाते हैं। काइंड ऑफ मीडिया हम हार्ड डिस्क का फ़ोटो देख के समझ पाते हैं कितने टीबी की है, कौन सी कंपनी की है। डैमेज वो है वो हम आपसे पूछते हैं बाद में। तो ये ये एक आपकी समस्या जानने का एक तरीका हुआ कि आप फ़ोटो शेयर करिए, हम फिर उस फोटो को देख के दो चीज़ें क्लियर कर लेंगे कि वो मीडिया कौन सा है, कौन सी कंपनी का है, और आपसे फिर क्वेश्चन करेंगे इसमें आपको क्या समस्या आ रही है। तो इस तरीके से फिर हम बेटर अंडरस्टैंडिंग के साथ या बेटर समझ के साथ आपको, अच्छी समझ के साथ आपको ये आंसर कर पाएंगे। अब इसमें क्या हुआ कि हार्ड डिस्क आ गया। अब जैसे हम पूछेंगे आपसे कि समस्या क्या है, तो आप हमें बताएंगे। लॉजिकल का यदि हम मैं लेवल बताऊं, जैसे तीन, मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि तीन लेवल की प्रॉब्लम होती है। पहली होती है लॉजिकल, फिर दूसरी सेमी फिजिकल या फर्मवेयर करप्शन या फर्मवेयर इशू, या जहां फर्मवेयर राइट किया हुआ है वहां कोई प्रॉब्लम आ गई है वो इशूज़, या हार्ड डिस्क से क्लिकिंग की साउंड आ रही है या उसके अंदर से कोई एबनॉर्मल ऐसी आवाज़ आ रही है। तो ये तीन तरीके की Data recovery होती हैं। तो हम लॉजिकल Data recovery के ऊपर बात कर रहे हैं। ऐसे केस यदि हम समय के हिसाब से देखें तो एक दो एक से दो दिन में हो जाते हैं। इसके अंदर हमको ये जानना होता है कि वो आपका मीडिया क्या है। जैसा कि मैंने भी पूछा कि आप फ़ोटो शेयर कर लेंगे तो हमें खुद ही समझ में आ जाएगा, आपको वो बताने की ज़रूरत नहीं है। मीडिया क्या है कि पेन ड्राइव है कि हार्ड डिस्क है कि सर्वर की हार्ड ड्राइव्स हैं, वो बहुत लॉजिकल केसेस में है। लेकिन क्योंकि मेरे एंड यूज़र कस्टमर्स और फोटोग्राफर भाइयों के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो वो सर्वर साइड नहीं जा जाएंगे, उनके पास हार्ड डिस्क ही होंगी जनरली, ऐसा होता है। फिर मैं आपसे पूछता हूँ कि डैमेज क्या हुआ है, डिलीट हुआ है, फॉर्मेट हुआ है या ओवरराइट हुआ है।
और उसमें जब हम ये कोर्स ये केस कर रहे होते हैं तो कुछ हार्ड ड्राइव ऐसी हैं जिनमें टेक्नोलॉजिकल चैलेंज है। अब टेक्नोलॉजिकल चैलेंज में क्या होता है कि आजकल बहुत सारे हार्ड ड्राइव्स आपने देखा होगा और आपको ये समस्या आ भी रही होगी कि फॉर्मेट होने के बाद रिकवर नहीं हो रही हैं। तो वो ड्राइव एनक्रिप्टेड तो नहीं है, वो सी एफ कार्ड या एस डी कार्ड एनक्रिप्टेड तो नहीं है, ये हमको स्टडी लगातार करनी पड़ती है और बिना नॉलेज के Data recovery होती नहीं है, तो स्टडी भी लगातार उसके लिए करनी पड़ती है। क्या क्रिटिकल प्रॉब्लम आपके हार्ड हेड को आई, हार्ड डिस्क को आई है, उसी के हिसाब से हम Data recovery की प्राइस और समय बताते हैं। लेकिन क्योंकि हम लॉजिकल में बात कर रहे हैं तो लॉजिकल में क्या होता है कि हार्ड डिस्क विंडोज़ के साथ या आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ बहुत अच्छे से चल रही होती है, उसमें कोई प्रॉब्लम होती नहीं है क्योंकि आपसे गलती से डाटा डिलीट हुआ है या पार्टीशन फॉर्मेट हुआ है। तो पार्टीशन फॉर्मेट होने में ये, ये हार्ड डिस्क को फिजिकली कोई इशू नहीं है, तो उसको किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू कैसे करना है, क्या करना है, कैसे वो Data recovery होनी है और इसमें कॉस्ट कितनी लगनी है। तो जैसा हमने बार बार बताया है कि ऐसी ऐसी हार्ड डिस्क में दो से पाँच हज़ार के बीच में Data recovery हो जाती है। वो आप चाहें खुद भी कर सकते हैं, हमसे उसके लिए आप मदद लेना चाहते हैं हम आपको व्हाट्सएप पे मदद भी कर सकते हैं। हाँ, फ़ोन कॉल आप नहीं कीजिएगा, व्हाट्सएप पे आंसर कीजिएगा, क्योंकि हमें काम करना होता है, वीडियो भी आपके लिए शूट करने होते हैं। <laughs> तो जब हम वीडियो शूट कर रहे होते हैं तो हम चाहते हैं कि उस समय कॉल ना आए, तो हो सकता है आपको किसी को बुरा भी लगता हो, लेकिन हम थोड़ा सा समय का ध्यान रखना होगा क्योंकि जब मैं फ्री होऊंगा तब मैं आपको व्हाट्सएप पे बहुत अच्छे से आंसर कर पाऊँगा। तो इस वो डिटेल वहाँ आपको दे सकते हैं। आपको कोई दिक्कत आ रही है एज कस्टमर हैं आप, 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 आपको टेक्निकली उतने साउंड नहीं है या टेक्निकल नॉलेज उतनी नहीं है, तो हम एनी डेस्क के ऊपर भी हम आपको आके मदद कर सकते हैं। लेकिन एनी डेस्क पे जब हम आपको मदद करेंगे, आपकी साइट पे काम होगा, उसके लिए आपको एडवांस पेमेंट हमको करना पड़ेगा, जो कि मैं एनी डेस्क के थ्रू जाने के बाद चेक करके आपको बताऊंगा। चेकिंग का चार्ज हम एक मिनिमम चार्ज पहले ले लेंगे, उसके बाद आपसे एनी डेस्क के थ्रू उसकी चार्जिंग कराएंगे, उसका पेमेंट लेके कंपनी अकाउंट में, और फिर आपको हम हेल्प करेंगे। I hope कि इस इस वीडियो से आपको हमसे सवाल पूछने में, प्रश्न पूछने में सहूलियत हुई होगी होगी आगे, और आपके बहुत सारे चीज़ों का समाधान भी इसमें होगा हो, हो, होगा अवश्य होगा, ऐसा मेरा विचार है। और हम लगातार इस पे वीडियो डालते रहेंगे कि अभी दूसरे लेवल का Data recovery और उसके ऊपर किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और तीसरे लेवल का, इस पर भी हम लगातार आगे वीडियो डालते रहेंगे और थोड़ा एलोबरेट और रिफाइन करके कोशिश कर रहे हैं और अच्छे से हम वीडियो को डालें, क्योंकि हम वीडियो एडिटिंग या हम वीडियो शूट प्रोफेशनल्स तो नहीं है, उसके लिए मैं ख़राब साउंड क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी के लिए हाथ जोड़ के सबसे माफ़ी मांगता ही रहता हूँ, फिर भी माफ़ी मांग रहा हूँ। तो आ, मुझे लगता है कि आप कुछ इससे सीखे होंगे, कुछ चीज़ें और आसान हुई होंगी, और यदि हो रही हैं तो आप पसंद तो आप हमें कर ही रहे हैं, तो तो खैर आप बार हम देख रहे हैं कि आप सब्सक्राइब भी कर रहे हैं सब लोग, और कुछ लोग सीख के इससे हमारे चैनल से सीख के अपना काम भी कर रहे हैं लॉजिकल Data recovery का। तो इसीलिए मेरा और रुचि है कि मैं आप लोगों को सबको बताऊं कि आप जहां हैं वहीं लॉजिकल Data recovery करके अपना भी बिजनेस कर सकते हैं। तो कॉस्ट के बारे में कुछ बताने की कोशिश की है।
लॉजिकल केसेस के लिए कि वो किन बातों पर निर्भर करती है, हार्ड डिस्क कौन सी है, उसमें कोई टेक्नोलॉजिकल चैलेंज तो नहीं है, उसको कौन से लेवल की स्कैनिंग करनी है। तो इसके ऊपर जो कॉस्ट अभी हमने आपको दो से पाँच हज़ार रुपये के बीच में बताई है, ये लॉजिकल के लिए है जिसमें हार्ड डिस्क बिल्कुल ठीक होती है। आई होप कि मैं आपको कॉस्ट वगैरह भी ठीक से इसमें एक्सप्लेन कर पाया हूँ। Thank you, thank you so much.